दमन्के विबिन्न विस्तारों में आज जलराम जैंती बड़े ही दूम धाम से मनाई गई जलराम जैंती के उपलक्ष में आज सभी जग वाजिंत्र के साथ जलराम बापा की पालकी निकाली गई जिसमें सभी बक्तगण शामिल हुए पालकी के बाद सभी बक्तगणों ने जलाराम बापा की बड़े ही भाव पूर्वक आर्ती की दमन के विभिन्न जगहों पर जलाराम जैंती पर शुद्धालों ने जलाराम बापा के आशिर्वात प्राक्तकर महाप्रसाद का भी लाव लिया अगर आपको हमारा चैनल पर संद आया है तो प्लीज यूट्यूब पर सब्सक्राब करें और फेस्बुक पर लाइक, कमेंट और शेर करें पर शुरू करते हैं एक बार से कुछ नहीं होता है और एक ही बार काफी है सुरक्षा का खयाल रखना आदत है मेरी अच्छे अदत है चल चल जल दिकर पांच मिनट का तो काम है यार एक बार हेलमट नहीं पहना तो क्या आफात आ जाएगी अगर आगई तो आदत है यार आदत आदत इसा मज़ाना सजा भी बन सकता है संबलकर चलने की आदत ही भली तू और तेरी आदत यार बोला थाना संबलकर चलना अच्छे आदत है कॉंडम देना पीज? शुक्रिया, मैं और कहीं भले रिस्क ले लेता हूँ, पर अपनी जान के साथ कभी नहीं, क्योंकि एक बार भी चूके, तो HIV-AIDS, यौन संकरमन या अंचाहा गर्ब कुछ भी हो सकता है, इसलिए कॉंडम हर बार एक अच्छी आदत. जादा बीमारी रहता है, तो पैसा नहीं नहीं, फिर अमारा जमीन रहता है, तो बेचना पड़ता है, उसे भी आगे नहीं हुआ, तो अमारे पास कुछ आगे का है रस्ता है, नहीं. मेरा आदमी गुजर गया, उसको सर कैंसल हुआ था, ऐसे तफली फिताना पैसा बैसा कुछ नहीं था. हमारा चाचा का लड़का का ब्रेन में टिमर हुआ था, अपना जो भी है, वो बेच की उसको इलाज कराना पड़ेगा, मनने थोड़ी न देगा. सेविंग तो पूरी खतम होई जाती है, लेकिन उसके बाद भी अगर इंसान को बचाना है, तो कहीं से करजा लेके भी आदमी करेगा, कुछ ने कुछ तो करेगा, वो करजा बढ़ता है, और आदमी पूरा करजे के बोज में दब जाता है. ऐसे करोणों परिवार हैं, जहां आर्थिक कमी के कारण स्वास्थि सुरक्षा एक बड़ी समस्या है, एक बड़ा बोज है. लेकिन अब नहीं, भारत सरकार ने ऐसे करोणों परिवारों को खुशियान लौटा दी हैं. मानिनीय प्रधान मंत्री द्वारा शुरू की गई है आयुश्मान भारत, प्रधान मंत्री जन आरोग्य योजना, जो विश्व की सबसे बड़ी स्वास्थि सुरक्षा योजना है. इस योजना में देश के 10 करोड से भी ज्यादा परिवारों को स्वास्थि सुरक्षा बीमा दिया जा रहा है. आयुश्मान भारत बीमा योजना में सभी वंचित भारतिये परिवारों को लाब दिया जा रहा है. इस योजना में 5 लाख रुपे का स्वास्थि बीमा हर परि आपका नाम वंचित परिवार की सामाजिक और आर्थिक जाती जनकर्णा 2011 में लिखा हुआ है कि नहीं यह आप नजदी की स्वास्त केंदर में जाकर देख सकते हैं आई शुमान भारत योजिना अंतरगत जे लोकों नू लाभार्थियों ने आई योजिना नू लाभ मलेचे शिवाय पन जनी आवक मर्यागा एग लाक करदा वधू से एवा संग प्रदेश ना नागरी को माटे पन आ योजिना लाभ लेश कासे हशा राखू सु कि आप पना योजिना नू लाभ लेशू साथे साथे आई योजिना अंतरगत तमाम लाभार्थियों ने उत्तम स्वास्त ने मंगल कामना करई शुम कामना वापू सु दमन देव एवं दाद्रा वर नागर हवेली के दूसरे निवासी परिवार जिनकी सालाना आए एक लाग रुपए से ज़्यादा है वो भी केवल सत्रा सो रुपए प्लस टेक्स सालाना भर कर इस योजिना से जोड़कर इसका लाभ उठा सकते हैं इस योजिना में पांच लाग कभीमा हर साल हर परिवार को मिलेगा चाहे परिवार में कितने भी सदसे हों और किसी भी आयू और लिंग के हों साथ ही इस योजिना का लाभ पूरे देश में पोटेबल है आप योजिना की सूची में लिखे किसी भी सरकारी या प्राइवेट अस्पताल में अपना इलाज करवा सकते हैं आयूश्मान भारत बीमा योजिना की सूची में दिये गए हॉस्पिटल्स की संख्या भी तेजी से बढ़ रही है हमारे घर में तो पहले से ही लोग बीमार है ये योजिना का लाभ उसको भी मिलेगा बिलकुल अगर परिवार के किसी सदस्य को पहले से भी कोई बीमारी हो तब भी पहले दिन से उसकी बीमारी पर बीमा लागू होगा साथ ही आपको स्वास्त की सभी सेवाएं कैशलेस दी जाएंगी यानि आपको कोई पैसा नहीं देना होगा इलाज के बाद अस्पताल का बिल सीधा बीमा कमपनी भरेगी। अस्पताल में भरती होने से पहले और अस्पताल छोड़ने के बाद के इलाज पर होने वाले खर्च भी बीमा में शामिल होंगे। स्वास्त की सुरक्षा आपके और आपके अपनों की है और साथ भारत सरकार का है। आयुश्मान भारत प्रधान मंतरी जन आरोगे योजना का लाब लेने के लिए 24 सितंबर को नजदी की स्वास्त केंदर में पंजी करण कराएं। अधिक जानकारी के लिए टूल फ्री नंब पर एक शूने चार पर संपर्क करें।